सब्सक्राइब है अगर उसमें और इंज जूस जालते हैं क्या हो विरुद मना जाता है कि एसार कहीं पर भी हमारे ग्रंथों में बता है कि प्रूट जूस डाल के कोई आसर बनाए जाए हाँ सर क्योंकि एचली में एक अभी जैसे अरिष्टम बनाए था आप जो भी पंड़ा डाल रहे हैं वह आईरवेद नहीं है वह कुछ और चीज़े मैं उसके बार में नहीं बता सकता हूं जी सर जी सर चीके सर तो जड़ी बुटियां यूजली हम डालते ना गुड़ आम ल सितनावली में कनकाशाव के बार में बताया है तो इसमें कनक मतलब धतूरा धतूरा का पंचांग है एक किलो अडुल सा मूल है वहा एक किलो है अडुल सा अपनों को मलूल करेंद हैं जो पिन्द का चून हैं 500 ग्राम मैं जो कंट का घुंफंड़ ग्राम नाकेशार जिसमें पानी है 250 लिटर और चीनी है 35 किलो और मधु है शहद है वो 15,5 किलो और मनुका है किश्मिश है वो 5 किलो धात्की का फूल का चूर्ण है 4 किलो तो कि हमें फर्मेंट करना है अरिष्ट बनाना है आसव बनाना है तो 4 किलो धात्की पुष्प का चूर्ण है और गुड है वो 60 kg लेता है सबसे पहले क्या करना है कि पाणी को किवल उबालने के बाद वह पाणी में किवल पानी को मतल़ हम लोगों को यह करना है को और यह आजव है तक इसको अरिष्ट की तरह बॉइल करके काडा निव्यक्ड पानी को बॉइल करेंगे कि उसका जो हाडनेस से वह कम हो जाए उसके बाद में धतूरा का पंचांग लेंगे अडूल सा के मूल का छाल लेंगे इन सब को पुट के यह को चुन की तरह डालके उसमें डाल उसके बाद में मनुका या किश्मिश है वो मिलाएंगे उसके बाद में हम लोग जो कंटकारी है वह 500 ग है शुंति का चुन है भारणगी मुल कच तालेश वतर कचुन है यह सब को मिक्स करेंगे उसके बाद में हम लोग चीनी जो है 250-lil है उसमें 35 kg डालेंगे और Gaussian और उसके बाद में हम लोग इसमें मनुका डाल दिया मदूय 15वीड बार नधकी बनाना चाहें उसमें डालके उसका पुरी तरह से ढखकन बंद करके और रख देंगे और फिर उसके बाद में तीन मेने के लिए रख देंगे तो यह फर्मेंट होके आशव तैयार हो जाएगा आशव अरीज जब भी तैयार होता है तो उसमें CT की तरह आवाज जाती है और उ जलते रहा तो इसका मतलब वह बन चुका है और oxygen वहां से निकल रहा है तो वह बन चुका है अगर वह बुझ जाता है तो मतलब carbon dioxide निकल रहे और इसके वज़र से हम लोग उसको और बंद करके फिर घर्मी के ओड़ दिन में 21 देज में एक महिने में बन जाते है लेकिन ठंडियों में इसको टाइम लगते हैं घर्मी की टाइम पर यह जल्दी हो जाते हैं इस तरह से बहुत जगाश जरत्नावलिक सही अलग्ज गशन आ एडिशन आई स्यस्य श्ती मदु पालने ये कि द् гор 혁 मि और लगशन थी ने मुझे नफ्रेशस्कीत पालुंल। चाहिए और उसमें मूल और फल बहुत अच्छे रहे क्योंकि हम लोग पंचांग यूज करें और कनकासव बना रहे धक्यूरा कई तो यह भी बहुत अच्छे क्वालिटी का होना चाहिए इसमें हम लोग दोश देखेंगे तो कनकासव फिर जब बन जाता है उसको फिर बोट पित को वर्धन करते सामय ववस्ता में लाते हैं और यह कफ का विलियन करने का काम करते हैं कफ को मेल्ट करते हैं और जब कनकासव का प्रयोग करते हैं तो यह ब्रॉंको डालेटर का भी काम करते हैं कफ को पिगला के स्ट्रोटेस को खोल देता है इसका कनकासव में जितने पर इसका बहुत च्शाश का रहे होता है अगर हम लोग अने टमीकली देखें तो लंक्स पर कशाई काम होता है फिर्दे पर लिकाए ब्रॉंकेलफ सिकता है और जो यूरेटर होता है जो हमारा किड्नी से यूरेटर निकलता है उसमें भी यह डाइलेट करता है उसी तरह से गॉल बेड़ सिबीडी जो रहता है गॉल बेड़ स्टोन को भी निकालना है तो लोग त्रीविक्रम रसके अनुपान में इसका प्रयोग करते हैं और यह सामावस्था में विशेश रूप से कारे करता है यह अगनी वरधन का करता है और यह तरह से विशारी द्रवे यह सुख्ष्म है विकासी है ती क्शन है उसने हैं लेखन का कारे करता है कोफ का शोशन का कारे करता है और शेल में रुक्षता लाता है उसी तरह से यह मदुर कटू रसात्मक होता है उश्न विर्यात्मक होता है और कटू विपाकी होता है मतलब पेट में जाके यहां टिका बन जाता है इसका अगर प्रयोक करें तो पांच भातिक के देखे तो पृत्वी और आप तत्व का स्कृता को खुल देता है और वाईू का अनुलोमन रहते हैं यहां पर भी प्रशाप्र Father ृइप यहां टूबर कुलोसिस और 8 जैसे यक्ष्मा वियादी होती हैं उसमें इक हो गया फिर वह अपने धातुगों का शीरता आ गई है कनकासव का प्रयोक बहुत अच्छा रहते हैं । पुराना बुखार जो 21 डेस के बाद भी बुखार रहे उसमें भी हमें खुष्ट ऐसा सुक्ष्ण स्त्रोतों कामी ऐसा आवर आसवरिष्ट की जोरत पढ़ते हैं तो कनकासव का प्रयोग करने से बहुत अच्छा फैदा होता है फिर रक्त पित्त में भी ये काम करता है पू है तो क्योंकि बढ़ने वाले महाराष्ट में वह जद्स नाजरी प्रदान जो सर्दी होता है क्वासी होता है उन सब में और उनके वज़र से ठीविव टैड़ होता है रोशचा इंटरनल इंजुरी हो जाते है में कुछ सब में या बेश्ट काम करता है उसी तरह से इसकी मात्रा किसी को एक एक चम्मस देना पड़ता है किसी को 20 ml देना पड़ता है प्रकृति के हिसाब से और अवस्था व्यादी इन सब अगर प्रवाब अगर एक चम्मस दो एक चम्मिर में तो क skins देना पड़ MK या फिर आप लोग वह उन् इड़ाए है तो इसकी मात्रा थोड़ा दादा देना पड़ता पड़ता है 70 का प्रभढ़ पुड़ता है पित्त प्रकृति वालों को हमें कम देना पड़ता अर इसको साथ में पानी के साद मिख्टि एक Philadelphia कोश्य जल के तरहिए तक बहुत अच्छा फाधा करता है इसको खासी के जने से बहुत अच्छा फाधा करते हैं क्योंद और स्वे центр जो मुहर मुह काल्ब गोले और नहीं तो खाना खाने के बाद सुबाशाम हम लोग देते हैं तो बहुत अच्छा पाड़ा हो इसमें किसको नहीं देना चाहिए तो इसमें धतूरा है वह उत्तम कफगन है और कफ का विल्यन करने वाला है दमा का वेक को तत्कार आराम देने व हो जाती है कोई भी तिक्ष्ण दर्व्यों से आसवरिश्टास अच्टी हो जाती है उनको यह पित बहुत ज़्यादा पसीना ला देगा और बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन चक्कर अगर आ सकता है तो जो धतूरा के जो विशारी परिणाम है वहाने के चंसे होते हैं जिनको साथ में नहीं है कनकासव उनको बिल्कुल भी नहीं देना चाहिए उसी तरह से क्या तकलीफ हो सकता है अगर कनकासव दे दिया और उनके बाड़ी को सूट नहीं करता है तो बहुत ज़्यादा वो लोग को बेहुशी आएगी बेचैनी हो जाएगा और चक्कर आने लेगा यूरीन कम होने लेगा और बहुत ज़्यादा जलन होने लेगा तो कनकासव जो है वह कम दे या नदे उनके लिए हमें ध्यान देना पड़ता है उसी तरह से इसको बहुत सारे वैद्दे जो है वह कौफ प्रधान कास जो है जो मतलब जिसमें बल्गम आ रहे वह उस लुका है ऐसे सौमें सुभाव की दवाई होने से मतलब सौमें डाला हुए तब भी इसकी तिक्षनता उष्णता कम नहीं होता है इसको ध्यान में रखिए यह श्वासकास क्यादी में बहुत अच्छा काम करता है और जब कोई भी दवाई काम नहीं कर रहा है स्वासकास मे इससे बहुत अच्छा फैदा हो जाता है क्या करता है कि यह गरता है करते दूसरे द्रफेस को विलाइत करेंगे लेकिन ब्रॉंग्च को तो जबाएक ज्को स्वासमें उनको खोलना और साथ में हमें गरम पानी का जो हॉट वाटर बैग है उससे शेख सकते हैं अगर श्वास बहुत ज्यादा लग रहे तो और चाती में सरसो का तेल लगा सकते हैं अलशी का काढ़ा लगा सकते हैं फिर उसकी तरह से इंटर्नली हम लोग कुमारी का जल दे सकते हैं और जहां पर भी कफ कम करना है हमें तो हम वमन तो ही हमारा की कफ की व्यादियों में वमन देना होता है उल्टी कराना होता है यह खिलाके लेकिन उससे वह अवस्था ऐसे अगर नहीं है प्रेशन दुर्बल है या वह अभी टाइम निया है तो हम लोग कंकासव का प्रियोग करते हैं तो बहुत अच्छा फायदा हो जाता है कि इसके साथ में थोड़ा पानी देना बहुत जरूरी होता है और या फिर बीलेइक करते हैं Now बंघ्सार्फ कि कोश्न जल जो है अनेलोमेत करते हैं वयू का शमन करते और वेख कम हो जाते हैं पुराना रही ऊतना ये फाइदेमन आप government प्रहाना इत्याइव करें आप लोग को बलाता हुँ आप लोग कर कि आपने प्रेख किया ते अनद्ट ने यूज तो कि यह तो नहीं तो अच्छे रिजल्ट यह ग्ताइब सर एक डाउट सा सर जैसे धातूरा का पंचां कितना ग्राम लेते हैं 200 ग्राम एक किलो एक किलो बताया है और सर मुनक्का कितना लेते हैं कि अधूसा का मूल का चाल किनना लेते हैं अच्छा यश्टी वादी चूर सर वह भी 250 सारे चीज़ 250-250 बाकी दो ही चीज़े अधूसा का पंचांग क्योंकि वह भी तो अधूसा मूल एक किलो और यह दतूरा का पंचांग एक किलो और तो टोटल जो टोटल जी सर टोटल जैसे हम 35 किलो खांड साट किलो गुड़ और 15 किलो शहद लेते हैं अगर शहद नहीं अफोर्ट कर पार पानी है कितना ज्यादा मतर में बन रहे हैं जी सर तीन सौ लीटर के असपास पूरी कॉंटिटी रहेगी सब्सक्राइब कर पाते हैं तो क्या कम डाल कि उसके खांड या चीन वो गूर्ड ले सकते हैं कि वैसे क्वालिटी गिर जाएगी अचल तो ऐसे ही किया जाते है सारी कंपनिया तो ऐसे बनाती है यह नहीं है तो दूसरा डालो दूसरा नहीं तो तुसरा डालो लेकिन जो मैंने बताए वह बहुत जरूरी है और यह डाइबिटिक प्रेशन वो कंकासव नहीं देना है इतना जी सर और जैसे हमने यह 300 लीटर फाइरल वाल्यूम इसमें से निक पूरा निकलते है अच्छा यह सब्सक्राने शेयल अगर आप लोग ने उसके इसका पनाटाश को आप लोगो नहीं उसक्ता मैं आप लोगों नहीं इसक्राइब नहीं प्रणकासव अगर किया है तो बताए कौनकौन से ग्याधियों में किया है विडनी स्टोन नहीं अप प्राणाम एक मिनाड मनिशा में मा बोलिए फिर जी तेन दुमिस्टाजी बोलेंगे यह तो स्वासकास वालों के लिए तो पेटेंट है सर और चाहरोगियों में भी प्रयोग करते हैं और जो पुराना ज्वर है उसमें भी रोगियों को देते हैं उराच्वतवाल में तो बहुत अच्छा फाइदा करता है इसमें यदि नीद भी नहीं आती है और कंटिनियूसली कास है रोगी को रात में ज्यादा जिसको आता है तो उसमें गरम बुंगुना पानी में इसको मि स्वासनली का जो संकुचन होता है उसको यह बहुत अच्छा बल प्रदान करता है जो कि हमारे अलाग जो मेडिसिन लेते हैं अपन में अलोपैति में गुष्टी फिर हमको आउशक्ता नहीं पड़ती है और दमावालों को तो रेगुलर्ली देते ही है इसमें अच्छी कनकासा तो बहुत ही वेस्ट और बहुत जल्दी फ़ास्थ मिलता है कई पेशंट हमारे ऐसे जो दमारोगी है और कई सालों से है तो उनको और आशदियों के साथ इसके अनुपान के साथ देते हैं तो सालों साल स्वास्थ है हो और जैसे अभी बना बात किये सर की शहद का तो शेहद तो शायद नहीं डालते हैं, सब गुड़का ही इसमें मिलता है स्वाद, लेकिन शेहद डलने से और ज़्याता है पुर्णकारी बन जाता है ये, हाँ सर वो लेकिन वो कॉस्ट भी आता है फिर लोगों को उसमें भी दिक्कत होती है और इसमें सर अभी तो जैसे हम है मलम उठ भी नहीं पाती है तो उसमें भी मैं इसको देती हूं तो उसमें अच्छा फाइदा मिलता है जी सर अपने ये जो बता है कि जब इसमें नोरिया है उसमें भी काम अपने ना जी सर वो जो अपनी एक पेशेंटी ना जिसको प्राब्लम हो था भी 10.5 cm था तो उसक कर दी कि 200 ml कर ले लो और इसको आप 40-40 ml रात में ले लो तो बहुत अच्छे से गया और बहुत बढ़ियां गया और अभी उसमें विली थी तो उसका साइज भी कम हो गया सर अनली वन वीक के ही ठीटमेंट में अगे और चला रहे हैं सर उसका और मैं अपडेट देते रहू अगर नहीं बोलना है तो बोल सकते हैं ऐसे अगर दिस मुझिरिया में देते हैं सर इसमने दसमूल के साथ तनकासो और अब्यार इस्ट मिलाके देते हैं सर बड़ा अच्छा काम करता है अगर और सर्वास रोगों में तो काफी अच्छा है नीमोनी प्रेशेंट में वाग अच्छा काम करते हैं सर इस्ट्वाट इसमें बहुत अच्छा काम करता है पानी मिला के सर अगर वो जो ड्रम का कोई कॉंटेक्ट नमर मिल सकते न सच है प्लास्टिक का ड्रम देदेगर मटका मटका तो महंगा ही आता है प्लास्टिक के ड्रम सर अगर चार सब्सक्राइब और कोई कुछ बताना चाहते हैं तो बता सकते हैं प्लीज किसी का कोई अनुभाव है डॉक्टर गुर्पृत का और मैं कुछ बताएए आप लोग विनीता चौहन मैं आप लोग ने यूज किया है एकनका सब्दा लुटे लिंग से तरह चीज बुछना सा सुगर वाले प्रेसेंट को कैसे करेंगे जो इनका सुगर वाले को नहीं देना है ना विन्पुल नहीं देना ना क्योंकि अगर सहत पड़ा वाता तो दे भी सकते थे तो गुर मैक्सिम कम्पनिया तो गुर कही बनाती अब और ची किदने के बाद मैंने सर गाल बेडर स्टोन में भी यह दिया है तो अच्छा प्रणाम में मा बताइए सर मैंने बेटे को दिया था सर कोरोना के बाद काफे देन तक वह बल्गम आता था थोड़ा थोड़ा ऐसा बहुत कश्ट से बाहर निकलता नहीं था तब मैंने दिया था सरकन पास आप नहीं बताया था कि इतना मात्रा में दिया था कितने दिन दिया था मैं 10 to 20 ml दिया था सर 15-20 देज दिया था उसको आरा मैं बहुत अच्छा आपने बहुत अच्छा बता है कि कोरोना के टाइम पे भी बहुत सारे लोगों ने यूज किया था हम तो आप लोग भी यूज करें डिस्में रहे हमें दशमुला रेश्ट के सांथ प्रयोग करिए तो बहुत अच्छा पाइदा होता है इस तरह से वेदना का शमन भी करता है ना यह करता है तो बहुत अच्छा काम बता है दीपन पाच्चन भी करता है तो अभी हम सेशन बंद करते हैं क्योंकि टाइम हो गया है 15 मिनिट के बाद हम आठ पंद्रा पे हम फिर मिलेंगे फिर हम इंट्रक्टिव सेशन करेंगे थैंक्यू प्रणाम से भी लोग को